ते जस्वी जादयव जी ने कहा था कि खेला हो बे तब इनके दल में ही खेला शुरू हो गया है लालेज की कोई प्रकास्टा होती नहीं है चुनाओ का समय है लोग आवा गमन में विश्वास करते हैं इसको दोजार चौबिस के चुनाओ के बाद में चुनाओ करानवाना ही नहीं है आज पागर लोग सब्सक्राइब का पिकट देगी तो मैं सोचूंगी अब इन्हें रेंदर मोदी जी परधान मंत्री है तो उतो राहुल जी से बड़ा हई है हम लोग तो किसी को तोरे नहीं है ते जस्वी जादव जी ने कहा था कि खेला हो बे तब इनके दल में ही खेला शुरू हो गया है हम लोग इनको एक खेलाओना देते जा रहे कि खेलते रहे हैं और ये कौन-कौन संकल प्यातरा पर निकले हैं तो पहले लोगों को बताना चाहिए कि 1990 से 2005 का जो दौर था माता पिता का जो राज था वो बताना चाहिए कि कितना घोटाला हुआ जमीन लेके नोकरी दिया गया अने को अने घोटाला अचारा घोटाला हुआ अपरादी कैसे अने मार्ग में सरन लेते थे आज अने मार्ग में नितीश कुमार जी के राज में अपरादी अगर अपराद करता है तो वो पताल से भी खोल गया जाता है यह आने वाला चुनाओं में बिहार की जनता जवाब देदे। समय आएगा तो कुछ कि आपकी राहूल गादी से ज्यादा बड़ा ब्यक्तुतुर मोदी जी का है अभी नरेंदर मोदी जी परधान मंत्री है तो तो राहूल जी से बड़ा है इसमें कहने कि क्या बात है कि किसी से हमको बात्चीत नहीं हुई है लेडिया के माध्यम से मैं य इसे हो चाहें इंडिया से हो जो पार्टी हमको टीकट देगी उसका मैं समधन करूंगी क्या आपको कॉंग्रेस शोड़के बीजेपी आने का कोई वज़ा नहीं है पार्टी हमको संतावना दे रही है कि लोग सभाग आपको उमिद्वार बनाया जाए पता नहीं है किस कार इसको डिफाइन करें कि लालेज की कोई प्रकास्टा होती नहीं है चुनाओ का समय है लोग आवा गमन में विश्वास करते हैं वैचारिक पटल मजबूत नहीं होता है पैसा को देख करके दिमाग खराब हो जाता है तो यहीं उसका उसकी मिशाल है यह सब पहले कॉंग्रे चलती हैं और विश्वास घाती लोग इस तरह से घात लगा करके तमाम रिसोर्सेस का टिकट का इस्तमाल करती हैं पर प्रतिष्ठा पाने के बाद अगर जाते हैं तो जाहिर सी बात है कि इसको क्या कहा जाएगा गंदी राजनी तो गंदी भरस्त लोकतांतिक विवस्ता को कमजूर करने वाली और भाजपा इस तवाम खेल में शामिल रहती है उसको कोई मतलब नहीं है कि देश में लोकतांतिक विवस्ता बरी रही रही है तो वह जिस लिहास से आगे बढ़ रही है तो वो तो खत्रा मन ला रहा है हमारे एक जो पूरी डिमोकरटिक प्रॉसेस है इस देश में पक्च है विपक्च है आवाज है जनता की आवाज है सब को सुला देना चाहती है वो इसका खम्याजा देश की जनता को ही भुगतना पढ़ रहा है ना कल को कोई विपक्च कोई आवाज